चलिए अगली ख़बर कर रुख करते हैं, CM अशोग गहलोत के दिल्ली प्रवास का आज दूसरा दिन है, CM कॉंग्रेस के वरिष्ट निताओं से मुलाकाद कर सकते हैं, आला कमान से मुलाकाद पर कई एहम मुद्दों पर कर सकते हैं चर्चा तो आपको बता दे कि इस वक्त की बड़ी ख़बर आप देख रहे हैं, CM अशोग गहलोत दिल्ली दोरे पर हैं, आज उनके प्रवास का दूसरा दिन है, CM कॉंग्रेस के वरिष्ट निताओं से मुलाकाद कर सकते हैं, आला कमान से मुलाकाद कर कई एहम मुद्दों पर चर्च कर सकते हैं, CM अशोग गहलोत दिल्ली दोरे पर हैं, और आज उनके प्रवास का दूसरा दिन है, CM आज कई वरिष्ट निताओं से मुलाकाद कर सकते हैं, कई एहम मुद्दों पर भी चर्चा संभव हैं, CM अशोग गहलोत दिल्ली के दोरे पर हैं, CM कल अजमेर से दिल्ली के लिए रवाना हो गए थे, CM अशोग गहलोत का आज दिल्ली प्रवास का दूसरा दिन है, CM आज कॉंग्रेस के कई वरिष्ट निताओं से मुलाकाद करेंगे, और खबर ये भी है कि आला कमान से मुलाकाद कर कई एहम मुद्दों पर CM अशोग गहलोत चर्चा कर सकते हैं, इस पूरी खबर पर ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी शशी मोहन हमारे साथ जुड़े हैं, जी शशी बताईए, CM का आज दिल्ली में किन-किन नेताओं से मिलने का कारिकरम है और आला कमान से भी मुलाकाद हो सकती है क्या? प्रदेश में मंत्री मंदल का पूर्ण गठन हो सकता है, प्रदेश में मंत्री मंदल की सीटे हैं और इसकी पीस बड़ी हुई है ऐसे में कुछ लोगों को इस्तीफे देने के लिए का जा सकता है और पूर्ण गठन में नए चेरे भी शामिल होगे एक सीट विलान सभा उपादेश की बची हुई है हाला कि अब बिलान सभा की बहुत जाला बैठके तो नहीं रह गई है लेकिन नेताओं को संतुष्ट करने के लिए उनके सम्मान की बात होती है इसलिए कुछ एड़्जस्मेंट किया सकते हैं पालिटी चुनाओं में जाएगी यह साल चुनाओ का साल है इसलिए कोशिश होगी कि एक उनरगठन करके अगर कोई असंतुष दढ़ा है तो उसको समझाया जाए उसको साथ लिया जाए मुख्यमंत्री ने खुद ने आपने देखा परसवरात कहा था कि पालिटी एक जुटा है और एक जुटा के साथ चलेगी चोटी मोटी बातें परिवार में होती रहती है आज कॉंग्रेस के राश्ची संक्ठन महासाचिव केसी वेनोगुपा से भी मुलागात का कारेक्व मुख्यमंत्री चोटी मुलागात हो सकती है चलिए शुक्रिया शशी मोहन आपका इस ख़बर पर जानकारी देने के लिए आपका दुबारा रुख करेंगे चलिए अगली ख़बर करूख करते हैं